Hello friends, welcome to study our target दोस्तो आज की इस वीडियो में डिस्कस करने वाले है पॉलिटी का बहुत important topic है राज़िपाल और इस से related most important चालिश कोश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले है जो आने वाले आपके सभी exam के लिए important चालिश सकता है दोस्तो वीडियो को last तक और ध्यान से जरूर देखिएगा सबसे पहले राज़िपाल के बारे में basic information जान लेते हैं उसके बाद फिर MCQ question से start करेंगे ठीक है राज़िपाल अर्थात governor राज़िकी काड़ेपालिका का head होता है क्या होता है राज़िकी काड़ेपालिका का head होता है और वो वही केंदर में जाने तो केंदर में राश्टरपती केंदर की काड़ेपालिका का head होते है दोस्तो राज़िके वास्तविक head की बात करें तो वो CM होता है यानी Chief Minister यानी मुख्यमंत्री लेकिन समवैधानिक रूप में हेड जो होते हैं वो राज्यपाल होते हैं समवैधानिक रूप से जो हेड है वो राज्यपाल है और केंद्र की बात करे तो राश्ट्रपती है समवैधानिक रूप से लेकिन वास्तव में बात करे अगर इक्षाम के लिए important रही सकता है ठीक है तो ये चीज़ जान गए अब जानते हैं कि ये जो है यो गिताएं क्या-क्या होनी चाहिए राज्यपाल जो होते हैं ये निर्वाचित किये जाते हैं इनके बारे में समझते हैं राज्यपाल जो है ये finally नियुक्त किये जाते हैं ना कि निर्वाचित किये जाते हैं नियुक्त किये जाते हैं और किसके द्वारा नियुक्त किये जाते हैं राज्यपाल जो है किसके द्वारा नियुक्त किये जाते हैं तो ये राष्ट्रपती के द्वारा नियुक्त किये जाते हैं दोस्तो ये केंद्र के एजेन्ट के रूप में भी राज्येमें काजिक करते हैं ठीक है केंद्र सरकार या मंत्री परिशंत के सलाइपड ये नियुक्त कि जाते हैं राश्टापति के यह तो सभी में होना चाहिए यह तो राष्टरपती बने या परधान मंत्री बने मतलब भारत के नागरिक होना ही चाहिए नंबर दूसरा पॉइंट आता है 35 वर्स आयूपूरे कर चुके हो राज्येपाल बनने की योगता में 35 वर्स आयूपूरे कर चुके हो ठीक है तीसरा point आता है कि लाव के पदपर ना हो ये भी सभी के लिए लागू है परधान मंत्री हो या राश्ट्रपती हो सभी के लिए लागू है कि लाव के पदपर ना हो यानि कोई government जौब वगएरा ना करते हो ठीक है और चौथा point आपका है important ये चारों point ध्यान रखेग ठीक है आपको ना point चारों point ध्यान रखना है इनकी योग्यता से related और हाँ लाव के पदपर ना हो वो तीसरा point जो मैंने आपको समझाया कि लाव के पदपर ना होना चाहिए अगर government जो में पहले से भी है government officer वगएरा कुछ भी है तो उनको पहले उहां से मतलब क्या करना वो जोब छोड़ना होगा उसके बाद फिर इस field में आना होगा ठीक है ना तब ये मतलब राजयपाल के लिए योगताय में मतलब ये qualified होएंगे ठीक है तो इतना बात आप समझ गए अच्छे से अब चलिए MC की question से start करते हैं राजयपाल से related जितने भी important question बन सकते हैं वो 40 question में आपका हर question cover हो जाएगा चलिए first question से start करते हैं first question है राजय की कार्यपाली का सकती किसमे नहीत होती है दोस्तों इसका सही answer option number B हो जाएगा राजयपाल में राजय की कार्यपाली का सकती किसमे नहीत होती है तो राजयपाल में होती है अभी आपको हम समझाए है कि पारिका का हेड होता है इसलिए राज्य की कार्यपालिका सक्ति तो राज्यपाल में नहीं होगा ही होगा ना क्योंकि हेड है चलिए next question देखते है question number 2 है राज्य सरकार का कार्यकारी अध्यक्षे कौन है इसका सही अंसर option number B हो जाएगा राज्यपाल यानि गवर्नर next question देखते है question number 3 है भारतिय राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है इसका सही अंसर option number D हो जाएगा राश्ट्रपती ये तो पहले भी बता चुके है कि राश्ट्रपती करता है अनुशेद 155 में दिया गया है ठीक है next question देखते है question number 4 है राज्यपाल अपना त he answer option number C हो जाएगा governor यानि राज्यपाल को हटाने का प्राभधान जो है वो समविधान में नहीं है इसका अर्थ ये होता है कि इनका कार्ज का जो होता है समान्यत यानि generally 5 वर्स का होता है आपसे एक्जाम में अगर पूछा जाए तो 5 वर्स का होता है लेकिन राश्ट्रपत राश्ट्रपति के परसाद पढ़यत्न पद धारन किये विरत है यानि राश्ट्रपति के स्वेच्छा अनुसार ही इस पद पर बने रहेंगे अर्थात जब तक राश्ट्रपति की स्वेच्छा उन्हें प्राप्त है तब तक पद पर बने रहेंगे इन्हीं हटाने की अपना पद खाली कर सकते हैं, यह त्यागपत राष्टरपती को दे देंगे और अपना पद खाली कर देंगे, कब जब राष्टरपती इन्हें बोलेंगे पंद खाली करने के लिए तब लेकिन इसको हटाने का मतलब विशेश प्रावधान विशेश प्रकिरिया नहीं दिया गया है संभीधान में ठीक है यह आपको ध्यान रखना है अगर एक्जाम में आपसे पूछा जाए इस तरह से question कि हटाने का प्रावधान या प्रकिरिया मत इस तरह से आपको दिया रहेगा आपको इस तरह से दिया रहेगा तो आपको गवर्णर लगाना है ठीक है और कौनखटा सकते है मतलब कौनखटा सकता किए श्वेच्छानुषार्य कार्य करते घंट इस तरह सन आपको और first अगर पूछा जाप हां यह वी आपके मड़inden म में अगर दोनों अफसर में दे देगा तो सबसे पहला हो जागा आपका राश्ट्रपती ना की पांच वर्स ठीक है ना चलिए नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर शीक्स है निम्न लिखित में से किसको महावियोग के बिना हटाया जा सकता है दोस्तों इसका सह सही आंसर हो जागा ऑफसर नमबर से किसी राज्ये के राज्यपाल को क्योंकि कोई प्राब्दान quelqu那么 किसी अनुशेत में कोई इनका मतलब विवरन नहीं किया गया ये किया गए है कि इनको कैसे, कि महा वियोग चलाकर हटाया सकता है, मतलब بіना महा वियोग चलाये हुए राश्ट्रपती के कहने पर ये अपना त्याग पत राश्ट्रपती को देंगे, नेच्ट कोश्चन देखते हैं question number seven है, भारतिये समविधान के अनुसार राजój का अधी सासी प्रधान कौन होता है दोस्तो इसका सही अंसर ओफ scooter number ये हो जायगा राज़पाल next question देखते है question number 8 है प्रधान मन्त्री के सलाह पर या ज़ी केंदर सरकार हो गया प्रधान मन्त्री कहने का मतलब किंद्र सरकार या मंतरी पडिसत के सलाह पर ठीक है next question देखते है question number 9 है राज्य सरकार का समवेधानिक प्रमुख होता है तो राज्यपाल होता है और दी करेक्ट हो जाएगा next question देखते है question number 10 है समाने रूप से राज्यपाल का कार्यकाल होता है समाने रूप से राज्यपाल का कार्यकाल होता है देखिए इस तरह से अगर question है तो इसका 5 words answer हो जाएगा option number C correct हो जाएगा next question देखते है question number 11 है राज्यपाल राज्य में किसका परतिनिधी होता है तो इसका सही answer option number A हो जाएगा राश्ट्रपती का राज्यपाल राज्य में किसका परतिनिधी होता है तो राश्ट्रपती का परतिनिधी होता है next question देखते है question number अगला देखते है इसमें कुछ गरवड़ी है या फिर यूँ कह सकते हैं कि यह थोड़ा पुराना question हो गया यह question number बाड़ा था यह थोड़ा पुराना यानि old model question है उसमें थोड़ा changing हो गयरा करना है देख लेंगे question number 13 है उप राज्यपाल की नियुकती कौन करता है उप राज्यपाल की नियुकती कौन करता है दोस्तों इसका सही answer option number A हो जाएगा राज्यपाल पद पर बना रहता है अगर वर्सों में दिया होता तो पात वर्स हो जाता अगर इस तरह से दोनों दिया है तो राष्ट्रपती के परसाथ परयात्न हो जायेगा ठीक है मतलब option में छोड़ा गया, option में टाइप नहीं किया गया है, यहाँ पे सारे 3 लाग हो जाएगा, ठीक है ना, सारे 3 लाग option D कर लीजिया, सारे 3 लाग, राज़ेपाल को परती महा कितना वेतन प्राप्थ होता है, तो सारे 3 लाग प्राप्थ होता है, ठीक है, next question देखते है, question number 16 है, राज़ेपाल का वेतन और वत्ता किस कोस से आता है, तो इसका सही अंसर हो जाएगा, option number B, राज़े की संचित निधी से आता है, next question देखते है, question number 17 है, राश्टरपती सासन में, राज़े का प्रमुख सासन संचालक कौन होता है, इसका सही अंसर, option number B हो जाएगा, राज़े मंत्री परिशत का गठन कौन करता है, राज़े मंत्री परिशत का गठन कौन करता है, तो इसका सही अंसर, option number B हो जाएगा, राज़ेपाल करता है, next question देखते है, question number 19 है, किसी भारती राज़े के राज़ेपाल से संबंदित, निम्नलिकित में से कौन सा कथन शही नहीं है, दोस्तों इसका सही अंसर, option number C हो जाएगा, यह जो है, यह option सही नहीं है, यदि संबंदित राज़े की विधाई का उसे पद से हटाये जाने के लिए प्रस्ताव पाडित करती है, तो वहाँ पद मूक्त किया जा सकता है, next question देखते है, question number 20 है, राज़ेपाल संब दाई होगा, क्योंकि राश्रपती इनको निउक्त करते है, next question देखते है, question number 20 है, भारतिय समविधान के अनुसार, राज़ेओ की विधाईका में सम्मिलित है, इसका सही अंसर, नीचे देखते हैं, क्योंकि नीचे कूट दिया गया है, ठीक है ना, तो भारतिय समविधान क जहां इसका अस्कित्व है, चार नंबर कूट यहां पर सही हो जाएगा, option number D correct हो जाएगा, केवल चार सही है, ठीक है, next question देखते हैं, question number 22 है, निम्न लिखित में से कौन भारत के राश्रपती की इच्छा तक ही पदपर बना रहता है, तो इसका सही अंसर क्या हो जाएगा, इस्टार्टिंग में ही हम बता चुके हैं, राश्रपती की इच्छा तक ही पदपर बना रहेगा, जब राश्रपती कह दे, वो मतलब त्याग पत्र देदेगा राश्रपती के पास, और यह पद खाली कर देगा, ठीक है, next question देखते हैं, question number 30 है, राश्रपाल के पदपर न इसका सही अंसर, option number C हो जागा, राश्र के उच्छ नियाले के मुख्य निया अधिस, राश्र के उच्छ नियाले के मुख्य निया अधिस, राश्रपाल को पद की गोपनियता की सवथ दिलबाता है, next question, question number 25, समविधान के अनुसार, राश्रपाल पद पर निक्त होने के ल option number B देखते हैं, वह संसद या किसी राश्र के विधान मंडल का सतर से 9 हो, देखें, यहाँ पे 9 हो, यह भी सही है, नीचे देखते हैं, option C में है, वह कोई अन्य लाव का पद धारा न करता हो, यह भी satisfied है, क्योंकि यह भी स्टार्टिंग में बता है, option number D यहाँ पे सही हो ज इक राज में किसी अन्य राज के निवासी को ही राज पाल निवक्त किया जा सकता है, नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं, question number 27, राज पाल को निमन लिखित में से किस परकार की सकति प्राप्त नहीं है? इसका सही अनसर, option C हो जागा, सैन ने एवम राजनिक सकती? सैने एवम राज नहीं क सकती नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर अठाई से राजपाल निमन लिखित में से किसकी नियुकती नहीं करता है तो राज़ी के उच नियाले के सदस्य के नियुकती नहीं करता है ऑफसार नमबर डी करेक्ट हो जाएगा देखें यहाँ पर राज़पाल निमलिकित में से किसकी नियुक्ती नहीं करता है तो राज़ी के उच नियाले के सदस्य के नियुक्ती नहीं करता है बाकि मुख मंत्रिय वा मंत्री परिश्यत राज्य का महाधिवक्ता राज्य लोग सेवायोक के सदस्य ये सबको नियुक्त करता है नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर 19 है क्या राजी के उच नयाले में नियाधीशों की नियुकती के समय राष्ट्रपती संबंदित राज्यपाल से पड़ामर्ज करता है तो इसका सही अंसर अप्सन मेंबर हे हो जाएगा हां करता है कोश्चन नमबर 30 है राजीपाल विधान सभा में आंगल भारतिये समुधाय के कितने व्यक्तियों को मनोनित कर सकता है इसका सही अंसर अप्सन नमबर ये हो जाएगा एक व्यक्तियों को मनोनित कर सकता है दोस्तों इसका सही अंसर औफसन नमबर नीचे देखते हैं, औफसन नमबर A में है कला और सहित, औफसन B में है विक्यान, औफसन C में समाजिक सेबा हुआ, सह काडिता, अंदोलन और और औफसन D में है उपर्यूक्त सभी, औफसन नमबर D यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, A, A, B, C सभी सही है नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर 32 से राज्य पाल विधान परिशद में अधिक से अधिक कितने सदस्यों को मनुनित कर सकता है ये काफी ज़्यादा इंपोर्टेंट कोश्चन है इसका सही अंसर अप्सन नमबर D हो जागा निश्चित संख्या इसका नहीं है इसका कोई लिमिट संख्या कोई लिमिट संख्या नहीं है नो लिमिट ठीक है न नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर 33 से किस राज्य के राजपाल को जीला परिशदों के दिये जाने वाले खानों के लाइसेंस से प्राप्त राजास्वी की रखम को निर्धारित करने का अधिकार है दोस्तो इसका सही अंसर option number B हो जाए का awesome ठीक है न, next question देखते है question number 34, verse 1970 पे राश्टरपती ने किसकी अध्यक्षता में राज्यपाल का, राज्यमंत्री मंडल के साथ संबंध निश्चित करने के लिए एक समेती का गठन किया दोस्तो इसका सही अंसर option number नीचे भी है देखते हैं, option number D हो जाएगा भगवान सहाए option number D correct हो जाएगा भगवान सहाए next question देखते है, question number 35 राज्यपाल होने के पिंजरे में निवास करने वाली चिरिया के समतुल्य है राज्यपाल, ध्यान से देखिएगा, राज्यपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिरिया के समतुल्य है ठीक है ना, या किसका कथन है देखिए गजब है, option number B सरोजनी नैडू का कतन है ये exam में भी पूछा गया, देखिए RRB, AASM, Goods Card 2002 में पूछा गया question है, कि राजयपाल सोने के पिंजरे में निवास करने वाली चिरिया के समतुल्ले है, यानि समान है, ठीक है, या किसका कतन है तो ये सरोजनी नैडू का कतन है, सरोजनी नैडू जो है, ये मतलब पर्थम महिला राजयपाल है क्या है, पर्थम महिला राजयपाल है, और ये पर्थम बार जो राजयपाल बनी थी, भारत की पर्थम राजयपाल जो बनी थी, ये उत्तर प्रदेश की बनी थी, ठीक है, नेक्स्ट कोश्चन देखते है, कोश्चन नमबर 36 से, भारत के किस राज्य में, राज्यपाल सासन लागू करने का समवैधानिक प्राबधान है, देखिए, गवर्णरल्स रूल, लागू करने का प्राबधान, ये तो प्राबधान है, जम्मू कास्मीर में ये तो राज्य था, लेकिन अब पुर्ण रूप से केंदर सासित परदेश बना दिया गया है, अब राज्य का दरजाई से नहीं है, फिर भी ये प्राबधान किया गया है, समवैधानिक प्राबधान किया गया है, ठीक है, नेक्स्ट कोश्चन देखते है, कोश्चन नमब सी एक वटा चो मनोनित कर सकता है ये मिनिममम संख्या हो जाएगा ठीक है ना मिनिममम संख्या पिछले कोशन में क्या देखे थे राज्यपाल विधान परिशद में अधीक से अधीक कितने संख्या को मनोनित कर सकता है तो कोई लिमिट संख्या नहीं है लेकिन मिनिममम संख्य एक वटल छो मनोनित कर सकता है नेक्स्ट कोश्चन है कोश्चन नमबर और तीस है राजपाल के अभी भासन का अर्थ है विधान मंडल के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक में दिया गया भासन ओफसन नमबर सी करेक्ट हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं भारत के किसी राजपाल बनने वाली पर्थम महिला कौन थी? अभी बताए हैं सरोजिन एडू ओफसन नमबर सी करेक्ट हो जाएगा किस राजपी की बनी थी? तो यूपी यानि उत्तर पर्देश की बनी थी नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं कोश्चन नमबर 40 है किसकी अनुमती के बिना राजपी की विधान सभा में कोई धन विद्यक पेस नहीं किया जा सकता? इसका सही अंसर option number A हो जाएगा राज़पाल के अनुमति के विना राज़ की विधान सभा में कोई धन्ड विद्यक पेस नहीं किया जा सकता ठीक है अब देखते हैं आज का question यानि आज का आपके लिए question क्या है राज़ अस्तर पर मंत्री पडिसत के मंत्रियों के नियुकती कौन करता है option A में है दले का, अध्यक्च, option B में है मुख्य मंत्री, option C में है राज़पाल और option D में है परधान मंत्री इसका सही अंसर क्या होगा आप अपना अंसर कमेंट करके जरूर बताएगा फिर मिलते हैं, next वीडियो में, next topic के साथ अगर वीडियो पसंद आया होगा तो like जरूर कर दीजेगा, bye bye, take care